चलिए दोस्तों, आप सभी का स्वागत है testbook चैनल पर। नमस्कार एक बार फिर से, और 9 पीएम के सेशन में आप सभी का स्वागत। ऑल इन वन में मैंने static gk का जो सीरीज है अब स्टार्ट किया, दो हफ्ते का सीरीज है। आपको भी पता है कि अब हम जो है static gk एडवांस लेवल पे पढ़ेंगे। पहले भी static gk कईयों ने कई जगह पढ़ा है। कल के लेक्चर को देख के, कल रात को नौ बजे जो पढ़ाया था उसको देख के समझ ही गए होंगे आप कि भैया लेक्चर का लेवल जो है हाई है। आप सिर्फ और सिर्फ फेयर फेस्टिवल जब कल पढ़ाया तो बच्चों को लगा कि बस सर यही पूछेंगे फेस्टिवल का नाम क्या है एंड ऑल, बट मैंने बहुत कुछ पूछ लिया। मैंने घराने पूछ लिए, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट पूछ लिए, पता नहीं कौन कौन से सवाल, यूनेस्को आर्ट एंड कल्चर के सवाल पूछ लिए उसी में ही, उसी टॉपिक में। तो यार यहाँ पे आज भी जो है हमारा लेक्चर जो है first in India and the world and the famous personality. ध्यान रखना, चैप्टर में तीन चीजें होनी है। पहला फर्स्ट इन इंडिया, जो भी भारत में प्रथम रहा हो, दूसरा दुनिया भर में प्रथम रहा हो, और तीसरा बड़ी प्रसिद्ध हस्तियां जो हैं वो सब कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं प्रसिद्ध रही होंगी किसी भी कारण से, तो वो भी हम आज ही करने वाले हैं। तो एक बड़ा लेक्चर है, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसको सभी के सभी शेयर कर दो एक बारी, है ना, और सारे के सारे जो है जल्दी से कमेंट बॉक्स पे ना सभी के सभी जितने बच्चे हैं बस इतना लिख दो, यस। स्टार्ट कर रहे हैं फिर हम लेक्चर को। जितने बच्चे जल्दी से एक बार यस लिख दो, फिर हम स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए मेरा टेलीग्राम जो है ना, आप इस टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, Aman Sir testbook. देखो मैंने आपको ये चीज कह रखी है कि मैं सुबह अब आपको आठ बजे भी gk पढ़ा रहा हूँ, लेकिन वो ना हम ऐसे कर रहे हैं कि जैसे मान लो हमने आज इधर हमने पूरे दिन कुछ नहीं पढ़ा, रात को नौ बजे तो हमने पढ़ना ही पढ़ना है, इस क्लास का कोई अल्टरनेटिव नहीं है। हम क्या करते हैं, सुबह जल्दी उठ के ना एक बार आठ बजे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं, टेस्ट की तरह एक क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं gk का, और बिल्कुल नए क्वेश्चन होंगे। तो आप कल सुबह आठ बजे भी आ सकते हो, टेस्ट प्रैक्टिस करते रहोगे, ज्यादा बढ़िया रहेगा। तो कल भी हम सुबह आठ बजे एक gk का प्रैक्टिस करेंगे। सीपीओ के बैच के नाम से मैंने उसे स्टार्ट किया, जिससे कि हम gk और साइंस दोनों एक साथ सुबह सुबह भी कर लेंगे, और रात को हमारा ये वाला बड़ा लेक्चर तो होना ही है, इस लेक्चर को तो पढ़ना ही है, ठीक है। तो पीडीएफ भी मैं आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगा, वो भी देख लेना। सुबह नौ बजे वाला लेक्चर तो साइंस का हो ही रहा है, लाइट चैप्टर करा दिया, human eye and colourful world कराऊंगा अब, ठीक है, वो आपको देखना है। आरआरबी, एएलपी या फिर सीपीओ या कोई भी बैच ज्वाइन करना, अमनदीप कोड यूज करके आप एक्सेस जरूर करें, ठीक है। चलो अब मैं ना क्वेश्चन स्टार्ट करा रहा हूं, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन आप सभी के समक्ष, पहले क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। अच्छे क्वेश्चन है, भाई लेवल ना हर क्वेश्चन का ना एक जैसा नहीं होता। हम हम सिर्फ इतना ही नहीं पूछेंगे कि भैया आपसे ये कह दे कि भैया राष्ट्रपति का नाम बताओ पहले भारत के, ये सवाल नहीं है भाई, दूसरे सवाल है थोड़े। भारत के पहले व्यक्ति जिनको परमवीर चक्र मिला था वो कौन थे? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। भारत के पहले व्यक्ति जिनको परमवीर चक्र मिला था, ठीक है, जैसे पीवीसी जो है ना, परमवीर चक्र की अगर मैं बात करूं तो ये बहुत रेयर लोगों को ही मिलता है जिन्होंने बैटल फील्ड पे जो है अपने शौर्य का प्रदर्शन किया हो, ठीक है, जैसे captain Vikram Batra, I think last उन्हीं को मिला है, तो फिर अब इसमें सबसे लास्ट का भी पूछ सकता है, यानी कि फिर है ना, और फर्स्ट का तो पूछ ही रहा, मेजर सोमनाथ शर्मा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताओ आंसर। मेजर सोमनाथ शर्मा है। चलिए ज्यादातर बच्चे बता भी रहे हैं मेजर सोमनाथ शर्मा, ठीक है। पहला क्वेश्चन आंसर बिल्कुल सही। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Who became the first chief justice of India after independence? देश जब आजाद हुआ तो भाई देश आजाद हुआ तो हमारा सुप्रीम कोर्ट था, तो उसके पहले चीफ जस्टिस बनाने थे, ठीक है, तो भाई पहले चीफ जस्टिस भी बनाए गए। खास चीज है, मतलब हर एक चीज का फर्स्ट, अगर मैं इसके 50 क्वेश्चन भी फर्स्ट वाले के करा दूं ना तो इंडिया और वर्ल्ड पूरा कवर हो जाता है। और थोड़े क्वेश्चन हमारे फेमस पर्सनालिटी के भी बचेंगे तो वो भी हम आज कवर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ये है कि भैया first chief justice of India after the independence, तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या, हरिलाल जी कानिया बता रहे हैं, सारे के सारे आंसर हैं। देखो यार, जैसे अब इसमें जितने भी व्यक्ति लिखे हुए हैं फेमस पर्सनालिटीज हैं, एसपी मुखर्जी, नंदलाल बोस, ठीक है, दिलीप बोस, ये जितने ही हैं। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का हरिलाल जी कानिया, इस क्वेश्चन का आंसर है, इस क्वेश्चन का आंसर ये। एक और क्वेश्चन देखिए, which of the following company जिसने इंडिया का सबसे पहला privately developed rocket Vikram S बनाया था, ये तो करंट अफेयर में भी रहा था, ठीक है। इंडिया का पहला प्राइवेटली डेवलप्ड रॉकेट था ये विक्रम एस। तो सीधा सीधा ये भी सवाल पूछा सकता है कि इंडिया का सबसे पहला प्राइवेटली डेवलप्ड रॉकेट कौन सा है, है ना। सवाल तो ये भी आ सकता है कि इंडिया का सबसे पहला प्राइवेटली डेवलप्ड रॉकेट कौन सा है। देखो यार, जितने भी बच्चे हैं ना, इस चीज का ध्यान रखना, थंबनेल पे मत जाना कि भैया एक थंबनेल है, हमें ये टॉपिक हमने कहीं पढ़ा है तो हमें सब कुछ आता है। तुम्हें मैं आपको गारंटी देता हूँ हंड्रेड परसेंट इस लेक्चर में, ये जो नाइन पी एम के लेक्चर सीरीज अभी चलेगी स्टैटिक जीके की दो हफ्ते, एक एक क्वेश्चन आपको नया लगेगा, क्योंकि मैं बिल्कुल एडवांस पोर्शन उठाने वाला हूँ, ठीक है। तो आप टॉपिक को देख के मत जज करिएगा कि आपको आता है। जैसे अगर मैं कल कोई एक टॉपिक ले, आपको लगता है नेशनल पार्क सारे आते हैं, नहीं आते भाई, नेशनल पार्क के बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, सिर्फ ये नहीं पूछा जाता कि नेशनल पार्क कहाँ पे है, ठीक है। तो कल मैं एक बड़ा टॉपिक लेके आने वाला हूँ, rivers, lakes, national park, wild life sanctuary, Ramsar site, wild life sanctuary के जितना भी ये सब वेटलैंड एरिया, सबका मैं एक पूरा कंपाइलेशन कल लेके आऊंगा, ठीक है। अलग अलग क्वेश्चन होंगे उसमें। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि भैया ये किसने बनाया था, स्काई रूट एरोस्पेस के द्वारा बनाया गया था। कि भैया विक्रम एस जो भारत का सबसे पहला प्राइवेटली डेवलप्ड रॉकेट है वो किसके द्वारा बनाया गया, स्काई रूट एरोस्पेस जो है इनके द्वारा बनाया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, Aarti Shah first Indian women अब किस चीज के लिए फेमस? कोई स्पोर्ट्स का बढ़िया खिलाड़ी रहा हो जिसने सबसे पहली बार कुछ जीत हासिल करी हो, कुछ पर्टिकुलर एक इवेंट में सबसे पहली बार पार्टिसिपेट किया हो, तो ये वाले क्वेश्चन भी आपके बनते हैं। जैसे आरती शाह पहली भारतीय महिला थी जिन्होंने क्या नया किया था जो मतलब बड़ा प्रसिद्ध हुआ, ऐसा क्या कुछ खास था जो आरती शाह जी के द्वारा किया गया और सबसे यूनिक सबसे पहली बार। ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, आरती शाह पहली महिला थी जिन्होंने इंग्लिश चैनल क्रॉस किया था स्विम करके। ठीक है, तो आरती शाह पहली महिला थी जिन्होंने इंग्लिश चैनल क्रॉस किया था स्विम करके। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है। ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है ये वाला क्वेश्चन कि भैया आरती शाह पहली महिला थी जिन्होंने इंग्लिश चैनल स्विम करके क्रॉस किया था। ठीक है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, आसान भी है, ज्यादा मुश्किल नहीं है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। फर्स्ट इंडिया, अब जैसे जीआई टैग का तो अलग से चैप्टर भी होना है, हमने स्टैटिक जीके में जीआई टैग का चैप्टर जल्द ही करना है। ठीक है, स्टैटिक जीके दो हफ्ते या तीन हफ्ते चलेगा, क्योंकि अगर मैं बीस चैप्टर कराऊंगा तो आप समझ सकते हो सात सात फोर्टीन और उसके बाद सात चैप्टर और, तो बीस इक्कीस दिन तो लग रहे हैं, यानी कि तीन हफ्ते तो मान के चलो आपके स्टैटिक। अगर जेन्युइन पढ़ना चाहते हो, एक अच्छा कंटेंट पढ़ना चाहते हो, तीन हफ्ते मान के चलो। और यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री पूरा स्टैटिक जीके मिल रहा है, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है नाइन पीएम के, आपको भी पता ऑल इन वन का पूरा कंटेंट है। चलिए, जीआई टैग फर्स्ट इंडिया का किसे मिला? दार्जिलिंग टी को मिला। ठीक है, आज के समय जितने भी जीआई टैग हैं उन पे क्वेश्चन आपको मिल सकता है। ठीक है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का answer, first Indian to scale the Mount Everest, Mount Everest पर चढ़ने वाले पहले भारतीय का नाम बताइए। ठीक है, देखो होता क्या है, हम इस क्वेश्चन का आंसर गलत कर देते हैं। हम ना जो व्यक्ति सबसे पहले माउंट एवरेस्ट स्केल किए ना, उसी को हम समझते हैं कि भैया ये खुद इंडिया के। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? चलो तो इस क्वेश्चन देखो, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों ध्यान रखना, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर है अवतार सिंह चीमा। हम क्या करते हैं, युंको तैबे आंसर लगाते हैं, ज्यादातर बच्चे यही करते हैं, युंको तैबे आंसर लगाते हैं, क्योंकि उनके दिमाग में माउंट एवरेस्ट के हिसाब से या तो शेरपा दिमाग में आता है या तो युंको तैबे दिमाग में आता है। ठीक है, तो भैया इस तरीके के क्वेश्चन जल्दी गलत होते हैं, ध्यान रखें ऐसे क्वेश्चन का। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, which state in India become the first women chief minister? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। पहली पहली महिला चीफ मिनिस्टर सुचेता कृपलानी जी थी। क्या नाम था? सुचेता कृपलानी। ये तो पता ही होगा कि भैया पहली महिला चीफ मिनिस्टर को सुचेता कृपलानी जी। अब उसी चीज पे सवाल है कि सुचेता कृपलानी जी जो थी वो किस राज्य की पहली महिला पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बेटा वीडियो शेयर भी कर देना और जितने बच्चे हैं ना भाई चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, सो डैट कि आपको लेक्चर डेली मिलते रहे। सुबह भी लेक्चर हो रहे हैं, शाम को भी हो रहे हैं प्रॉपर लेक्चर। सुबह तो आठ बजे से स्टार्ट हो जाते हैं। यूपी इस क्वेश्चन का आंसर है, सुचेता कृपलानी जी इस क्वेश्चन का आंसर है। पहली महिला गवर्नर भी जो है यूपी की ही बनी थी, ठीक है, पता है आपको? अच्छा मैं आपसे यही पूछना चाह रहा था कि पहली महिला गवर्नर भी यूपी की ही बनी थी, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो इस क्वेश्चन देखो, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, उत्तर प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर, और सेम उत्तर प्रदेश है, सरोजिनी नायडू जी इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ठीक है, अगर गवर्नर का पूछा जाएगा, ठीक है। Which of the following was the first women chief justice of high court? देखो पहली बार किसी हाई कोर्ट की महिला चीफ जस्टिस बनी। अब मैं आपको हाई कोर्ट का नाम भी बता देता हूं, आप चलो पहले आप ना इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, फिर हम हाई कोर्ट का नाम भी जानेंगे। बड़ा आसान है हाई कोर्ट का नाम, ठीक है, पहाड़ी इलाका, मैं आपको हिंट भी दे रहा हूं। चलो पहले आप आंसर ये बताओ कि पहली महिला चीफ जस्टिस किसी हाई कोर्ट की कौन थी, आंसर। और इसमें क्या होता है कि जैसे फातिमा बीबी और लीला सेठ मिला हुआ ऑप्शन में, तो इसमें ना बच्चे फंस जाते हैं, ठीक है। लीला सेठ हाई कोर्ट की रही थी और फातिमा बीबी सुप्रीम कोर्ट की पहली जज रही थी, तो ये सुप्रीम कोर्ट, ये हाई कोर्ट। और अब हाई कोर्ट में भी स्टेट का क्वेश्चन आपको मिलता है, बताइए कौन सी स्टेट से संबंधित थी, मतलब कौन सा स्टेट था जिसमें पहली महिला हाई कोर्ट की जज बनाई थी। आंसर क्या इस क्वेश्चन का, है ना, आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा।
चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, हाई कोर्ट कौन सा है? देखो यार यही चीज मैं आपसे पूछता हूँ कि भाई थोड़ा ना थोड़ा डिटेल में जाओ इन सब चीजों की। हिमाचल प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। ऐसे भी बच्चों वाले सवाल पूछे, हींग की खेती सबसे पहले कहाँ पे हुई थी, बड़ी जल्दी बताओगे हिमाचल प्रदेश आंसर है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, देखिए रेमसे अवार्ड सबसे पहला किस व्यक्ति को मिला था कम्युनिटी लीडरशिप के लिए? इस क्वेश्चन का आंसर क्या, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये ऐसे क्वेश्चन पक्का बनते हैं, ठीक है। बताइए रेमसे अवार्ड जो है सबसे देखो इसमें कम्युनिटी लीडरशिप के लिए 1958 में मिला, दिस इज इंपॉर्टेंट, बट सबसे ज्यादा जरूरी यही है नाम पता होना चाहिए, आचार्य विनोबा भावे, ठीक है, आचार्य विनोबा भावे, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का answer first speaker of Lok Sabha, तो लोकसभा के सबसे पहले स्पीकर का नाम बताइएगा कि लोकसभा के सबसे पहले स्पीकर कौन बने थे। ऐसे आपसे लोकसभा के सबसे पहले स्पीकर राज्यसभा के भी पूछा जा सकता है, ठीक है। स्पीकर नहीं तो ठीक है आपसे चेयरमैन का पूछा जाएगा, राज्यसभा के चेयरमैन के क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। डेप्यूटी स्पीकर ऑफ लोकसभा भी आ सकता है, ठीक है। जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी थी उसके पहले हेड का भी क्वेश्चन आ सकता है, पहले वाइस प्रेसिडेंट का भी क्वेश्चन मिल सकता है, इस टाइप के क्वेश्चन बनेंगे। तो आंसर इस क्वेश्चन का जीवी मावलंकर है। जीवी मावलंकर का पूरा नाम था गणेश वासुदेवन मावलंकर। अच्छा, सीडी देशमुख भी बड़े प्रसिद्ध हैं। अब बताइए सीडी देशमुख किसके लिए प्रसिद्ध हैं? ये हमारे भारत के फर्स्ट किस चीज में रहे? पता है मतलब first in India for which of the following. अभी हम वर्ल्ड के भी करेंगे, सारे होने वाले हैं। पहले ये बताओ first in India CD Deshmukh किस लिए रहे? ठीक है, मुंशी, अच्छा ये भी पढ़ लिया हमने कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे। सीडी देशमुख किस लिए हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं। बेटा ध्यान रखना पार्टिसिपेशन होना चाहिए। फर्स्ट भारत रत्न अवार्डी, सबसे पहला भारत रत्न सीवी रमन जी को मिला, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, सीवी रमन जी ने स्पेक्ट्रोस्कोपी का कंसेप्ट लाया था, रमन इफेक्ट, इनको नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया फिजिक्स में, ठीक है। First Indian women to win the Miss World title, very important, very easy वैसे, ठीक है। होता क्या है बच्चे इसमें भी गलती कर देते हैं, इजी होते हुए भी बच्चे इसमें जो है डब्बा गोल कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, आप में से कितने बच्चे हैं जो मेरे से ना एक महीने से पढ़ रहे हैं इस 9 पीएम के क्लास में? साइंस का तो चलो सुबह 9 बजे से अभी आप 10 दिन से आप स्टार्ट किए हो या पहले से भी कर रहे होंगे, लेकिन इस क्लास में एक महीने से जो जो पढ़ रहा वो यस लिखो, और जो एक महीने से नहीं पढ़ रहा वो नो लिखो। टेलीग्राम जिसने ज्वाइन कर रखा होगा वो तो पढ़ ही रहा होगा। बेटा लिखो, जानना चाहूंगा मैं कौन, मतलब क्योंकि अगर आप एक महीने मुझसे पढ़े हो ना तो आपने यानी कि 4 हफ्ते से ज्यादा ही पढ़ लिया, तो इसका मतलब ये है कि आप जो है मुझसे हिस्ट्री भी पढ़ चुके हो, पॉलिटी भी पढ़ चुके हो और आपने ज्योग्राफी भी पढ़ ली और इकोनॉमिक्स भी पढ़ ली है, बस आपका स्टैटिक GK बचता है और स्टैटिक GK में एक की जगह तीन तीन हफ्ते लगने हैं, ठीक है, बस इतना है। स्टैटिक GK एक बहुत बड़ा पोर्शन है एग्जाम का, है ना। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का रीता फारिया इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, फर्स्ट नोबेल लॉरिएट जिनको लिटरेचर के लिए पुरस्कार मिला होगा। देखो यार अब इसमें क्या है, ठीक है, यहाँ पे नोबेल प्राइज नहीं पूछ रहा है कि नोबेल प्राइज लिटरेचर के लिए किसका, और आप रविंद्रनाथ टैगोर ऑप्शन में लगा दो, ये इसमें फर्स्ट नोबेल लॉरिएट हैं जो कि लिटरेचर के लिए सम्मानित किए गए थे। तो आंसर इस क्वेश्चन, ये बड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, सुलई प्रमुधम जो इस क्वेश्चन का आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, फर्स्ट कंट्री जिसने पहला आर्टिफिशियल सैटेलाइट स्पुतनिक लॉन्च किया था। देखो ये जो देश है ना, हम कहते हैं नासा ने बड़ा कुछ अचीव किया है साइंस एंड टेक में, स्पेस में, स्पेस टेक्नोलॉजी में, बट शुरुआत स्पेस टेक्नोलॉजी की रशिया यूएसएसआर के द्वारा की गई थी, जो मतलब मेन स्टार्ट थी रशिया के द्वारा की गई थी, यूएसएसआर के द्वारा जो उन्होंने शुरू किया था, ठीक है। उसमें सबसे पहला आता है कि पहला artificial satellite Sputnik first USSR के द्वारा ही लॉन्च किया गया। किसके द्वारा लॉन्च किया गया? यूएसएसआर के द्वारा, ठीक है। First women to go to the space, इसमें इंडिया का नहीं पूछा है, ऑल ओवर पूछा गया है कि पहली महिला, अब वर्ल्ड का भी first in India and first in world दोनों टॉपिक एक साथ है ना, तो अब हम वर्ल्ड वाले भी क्वेश्चन करने लग रहे हैं, ठीक है, कि भाई दुनिया भर में कोई कुछ खास बात रही, जैसे ये है कि भैया first women to go to the space, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। पहली महिला जिसने स्पेस में, अंतरिक्ष में जो गई वो कौन थी? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? वैलेंटीना टेरेस्कोवो इस क्वेश्चन का आंसर होगा, है ना। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, आपको मिल सकता है। देखो मैं अब इसको ना इसके कुछ और क्वेश्चन भी कराने वाला हूँ, लाइक कि भाई कुछ प्रसिद्ध व्यक्ति जो है किस देश से संबंधित है, ठीक है। जैसे अगर आपसे किसी एक प्रसिद्ध व्यक्ति का पूछ ले, कोई साइंटिस्ट गया था कहीं पे, ठीक है, तो उसका पूछा हो रहा है, ईयर ईयर पूछा जाता है, मतलब कि कब गए, कब कौन से देश से हैं, खिलाड़ियों का पूछ रहे। फर्स्ट मैन टू जिसने पैर रखे चांद पे, वो सभी को पता ही होगा। इससे आसान क्वेश्चन ना बना है ना बनेगा, है ना। देखिए मून के ऊपर सबसे पहला कदम नील आर्मस्ट्रॉन्ग के द्वारा रखा गया, ठीक है, है ना। मून डे भी ऑब्जर्व किया जाता है, है ना। तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग तो सभी को पता होगा कि Neil Armstrong was the first person जिसने चांद पे कदम रखा, ठीक है, है ना। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मतलब ये क्वेश्चन तो बहुत बार सुना भी होगा आपने। First person to win the Nobel prize, Nobel का देखो ये क्वेश्चन किस लिए मुश्किल है, आपसे इंडिया का नहीं पूछ रहा कि इंडिया का इंडिया का नोबेल प्राइज किसने जीता, ये स्पेसिफिकली पीस प्राइज में पूरी दुनिया में सबसे पहला पूछ रहा है। और ये ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि ये फिजिक्स में सबसे पहला पूछ ले, केमिस्ट्री मेडिसिन में पूछ ले, इकोनॉमिक्स में, मतलब किसी इस तरीके का क्वेश्चन पूछ ले, ठीक है। तो ये एक उदाहरण है टाइप ऑफ क्वेश्चन जो आपको मिल रहे हैं। देखो हमें लगता है स्टैटिक जीके बड़ा आसान है, स्टैटिक जीके का गेम क्या है कि आता है तो आता है, नहीं आता है तो भैया कुछ नहीं आ सकता है, सिंपल सा पढ़ना है स्टैटिक जीके का, है ना। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, जीन हेनरी डोनेट इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, जीन हेनरी डोनेट इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखेंगे, who won the first cricket world cup जो इंग्लैंड में 1975 में हुआ था। तो जो इंग्लैंड में 1975 में पहला क्रिकेट, आज के समय में तो इंडिया के पास भी दो खिताब है वर्ल्ड कप के, एक तीसरा भी हो सकता था, रह गया तीसरे वाला, ठीक है, तीसरे वाला तो यार बड़ी बुरी किस्मत से रहा है, है ना कि नहीं, तीसरे वाला तो बड़ी बुरी किस्मत से रहा है, रहना नहीं चाहिए था, बस रहा है तो रहा है, अब क्या कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहला खिताब वर्ल्ड कप का वेस्ट इंडीज, वेस्ट इंडीज की टीम बड़ी खतरनाक थी भाई उस समय, कोई भी देश वेस्ट इंडीज के लंबे चौड़े जो शरीर के खिलाड़ी थे, जो बॉल फेंकते थे बाउंस ही जाती थी, ठीक है, उनसे भिड़ना नहीं चाह रहे थे, ठीक है, लेकिन फिर भी इंडिया ने ही वेस्ट इंडीज जैसे खिलाड़ियों को, ठीक है, धूल चढ़ाई थी कपिल देव के नेतृत्व में। On the following was the first women president of General Assembly of UNO. जो देखो पहली महिला, ठीक है, प्रेसिडेंट कौन बनी थी, इन्होंने स्पीच भी दी थी, ठीक है, जनरल असेंबली यूएनओ में पहली बार कोई महिला प्रेसिडेंट बनी थी, ठीक है, तो वो आपको पता होना चाहिए, भारतीय थी। इसमें जितने भी ऑप्शन रखें, जैसे एनी बेसेंट आईएनसी की पहली महिला हेड है, ठीक है, सरोजिनी नायडू जो पह, भारतीय पहली महिला हेड आईएनसी की, और यू, गवर्नर भी रही हैं। विजय लक्ष्मी पंडिता जो है, ये इस क्वेश्चन का आंसर है, ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या, जैसे वाला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर मैं ये क्या सवाल पूछ रहा था, मैं सवाल में, चलो मैं पीछे के कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। पंडित निखिल बनर्जी सितार हैं, मोहे रंगदे लाल ये बिरजू महाराज जी के द्वारा कोरियोग्राफ किया गया, उसके बाद ठीक है चीफ जस्टिस भी रहे और ये सब, और इवन जो मैं आपको कहता कि ट्रॉफी भी इनके नाम पे है, तो वो आशुतोष मुखर्जी है, क्या नाम है, आशुतोष मुखर्जी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या बेटा, कितनी देर से आवाज नहीं आ रही है, दो तीन मिनट हो गए कि कितने मिनट हो गए, ठीक है, मतलब समझ तो आ, आ, आया ही होगा, चलिए, है ना। एक और क्वेश्चन देखिएगा, First Miss World beauty pageant from India, अभी ये हो गया रीता फारिया, इस क्वेश्चन का आंसर अभी कराया। चलिए अरुण अरुणिमा सिन्हा जो है फर्स्ट फीमेल रही है माउंट एवरेस्ट इन्होंने क्लाइंब किया, बट विद सम स्पेशलिटी। बताइए क्या स्पेशलिटी थी इनकी? मतलब जैसे हमने माउंट एवरेस्ट का एक तो जुंको तैबे वाला क्वेश्चन किया, अब हम अरुणिमा सिन्हा का भी कर रहे हैं कि first female Mount Everest climb किया बट विद सम स्पेशलिटी। आप बताइए वो स्पेशलिटी क्या रही होंगे, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताएंगे। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या, देखो आंसर है इस क्वेश्चन का कि ये दिव्यांग महिला थी, ठीक है, फीमेल एम्प्यूटी कैटेगरी में थी और इन्होंने फिर भी माउंट एवरेस्ट क्लाइंब कर दिया, बात तो ये खास है, ठीक है। बताइए answer, first ever women fighter pilot जिन्होंने रिपब्लिक डे परेड में पार्टिसिपेट किया। अब देखो ये भी फर्स्ट का ही क्वेश्चन है, इसमें ये नहीं पूछना है कि कौन सी पहली महिला वुमेन फाइटर पायलट है, ये पूछ रहा है कि वुमेन फाइटर पायलट जिन्होंने रिपब्लिक डे में पार्टिसिपेट किया, क्योंकि फाइट वुमेन फाइटर पायलट तो पहले ही प्रसिद्ध रही हैं, लेकिन रिपब्लिक डे में जिसने पार्टिसिपेट किया वो आंसर अलग है, दोनों में फर्क है, ठीक है। पहली महिला वुमेन फाइटर पायलट होने में और रिपब्लिक डे में परेड कर पार्टिसिपेट करने वाली महिला में दोनों में फर्क है, ठीक है, ध्यान रखना है। ऐसा ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि पहली महिला ऑफिसर जिनको आ, क्या बोलते हैं सियाचिन में डिप्लॉय किया गया, ठीक है, ये भी सवाल आ सकता है आपका, ठीक है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर भावना कांत। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, भावना कांत इस क्वेश्चन का आंसर है। ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन खूब मिलेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, कमेंट करिएगा। पहले बिजनेस टाइकून जिन्होंने रिलायंस इंडस्ट्री बनाई, ये सभी को पता है, धीरू भाई अंबानी। ये कुछ क्वेश्चन भाई देखो सारे ही क्वेश्चन डाल रहा हूं मैं तो, जब एक चैप्टर कराता हूं मेरा ये पर्पस होता है कि भाई सारे सारे के सारे क्वेश्चन हो, कुछ बचे ही ना। मतलब अगर एक टॉपिक में मैंने ऑल इन वन लिखा है तो आई विल मेक श्योर कि भैया वो चीज है। अगर first in world and first in India है तो सब क्वेश्चन होंगे, ए टू जेड क्वेश्चन बन सकते हैं जो, ठीक है। चल एक और क्वेश्चन देखिएगा। देखिए चिपको मूवमेंट जो है ना, पहली मूवमेंट रही थी जिसमें हमने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करी, पेड़ों को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करी। अब उसी चीज पे सवाल भी है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पॉइनियर कौन थे, इनका निधन हो चुका है, ठीक है। एनवायरनमेंट इज परमानेंट इकोनॉमी, ठीक है, इकोलॉजी इज परमानेंट इकोनॉमी, ऐसा कुछ सुना है आपने? सुंदरलाल भगुना, ठीक है, है ना, इनका भी निधन हुआ था, तो इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो है, ठीक है, आ, इसके पहले हेड कौन थे, यानी कि इन्होंने स्थापना करी, बताइए। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के पहले हेड जिन्होंने स्थापना करी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलो तो आंसर क्या है, जैसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात करूं तो आंसर है इस क्वेश्चन का प्रेमचंद, ठीक है, रॉयचंद, ठीक है, प्रेमचंद रॉयचंद, ठीक है, डंडा भी लगा देते हैं बीच में। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया, ठीक है, फादर ऑफ इंडियन आर्कोलॉजी। ये इस वजह से मैं ऐसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, father of Indian archaeology first का ही क्वेश्चन है, क्योंकि ये पहले डायरेक्टर थे आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, तो इसलिए फर्स्ट का ही क्वेश्चन बनेगा। First director of archaeological survey of India, father of Indian archaeology भी कहते हैं इन्हें। चलिए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कमेंट करिए, बताइए आंसर। बेटा पूरा पार्टिसिपेट करना, पूरा चैप्टर लंबा है चैप्टर आज। क्वेश्चन ऐसे हैं कि मतलब कुछ आते हैं कुछ बिल्कुल नहीं आते, तो आप जो बिल्कुल नहीं आते वो तो करने ही करने हैं, है ना। चलो आंसर है इस क्वेश्चन का अलेक्जेंडर क्यूंगिम। ये पहले आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के सबसे पहले डायरेक्टर बने थे, इसलिए इनको father of archaeological survey of India कहते हैं, ठीक है। भारत कोकिला जो कहा गया महात्मा गांधी जी किसे कहा, देखो बेसिकली ये, ठीक है, भारत की पहली भारतीय आईएनसी हेड रही महिला में, ठीक है, और गवर्नर भी रही सरोजिनी नायडू जी, इन्हीं को कहा गया है ना। तो क्वेश्चन आपको मिल सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए, first Indian women to receive Ashoka Chakra, very very important, first one, ठीक है, पहली महिला जिनको, भारतीय महिला जिनको अशोक चक्र से सम्मानित किया गया। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। पहली महिला, भारतीय महिला जिनको अशोक चक्र से सम्मानित किया गया, तो इस क्वेश्चन का आंसर देखो, जैसे इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, नीरजा भनोट। इन्होंने देखिए बहुत ज्यादा जो है एक वीरता का प्रमाण दिया, ठीक है, कईयों को बचाए इन्होंने जितने पैसेंजर्स थे जब हाईजैक हुआ था, और अपनी भी जान गंवाई इन्होंने, तो इसलिए इनको अशोक चक्र दिए कि very important and important question में से एक है ये, ठीक है। चलिए, है ना, मारियो डी मिरांडा एक फेमस पर्सन है गोवा से, किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? फेमस पर्सनालिटी का एक क्वेश्चन बताइए। मारियो डी मिरांडा फेमस शख्सियत हैं, किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? बताइए आंसर क्या इसको, किस क्षेत्र में प्रसिद्ध? चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर है कार्टूनिस्ट, ठीक है, है ना, कार्टूनिस्ट इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, first president of Indian Olympic Association, Indian Olympic Association के जो, हाँ, देखो हमारे भारत में जो भी ओलंपिक से संबंधित वो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन देखता है, तो उनके जो सबसे पहले प्रेसिडेंट बने थे वो कौन थे? अच्छा क्वेश्चन है, फर्स्ट इन इंडिया वाले क्वेश्चंस में से, टॉप क्वेश्चंस में से एक है, है ना, थोड़ा मुश्किल है लेकिन आएगा, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, दोराबजी टाटा, सर दोराबजी टाटा, ठीक है। पहले व्यक्ति जिन्होंने ब्लड ग्रुप डिस्कवरी मतलब ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी करने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। आसान है क्वेश्चन, ये सभी को पता होगा, साइंस का बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। कुछ क्वेश्चन भाई कुछ ज्यादा ही आसान हो जाते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे आपके सामने समक्ष आपके। चलो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, देखो जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर है कार्ल लैंडस्टीनर, ठीक है। मार्को पोलो फेमस ट्रेवलर थे, कौन से देश के थे जो भारत आए थे? मार्को पोलो भारत आया था ना, किस देश का ट्रेवलर था जो भारत आया था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आप में से कौन कौन कल सुबह आठ बजे आने वाला है? भाई पढ़ना सुबह आठ बजे, प्रायोरिटी बेसिस पे सुबह आठ बजे पढ़ना है सभी को, ठीक है, मिस नहीं करना। मतलब जो आठ बजे की क्लास है वो जरूरी क्लास है, ठीक है, उसे तो करना ही करना है। आठ से नौ, नौ से दस, दो घंटे सुबह पढ़ लो, उसके बाद पूरे दिन यूट्यूब पे मत आओ, ठीक है, सीधा रात को नौ बजे आओ। मैंने तरीका इसलिए किया है कि भैया सीधा ही रात को नौ बजे आप आओ, दो लेक्चर आपके सब्जेक्ट वाइज चैप्टर वाइज हो जाएंगे, सुबह नौ बजे साइंस और रात को नौ बजे ये चैप्टर वाइज हो जाएगा, और एक लेक्चर आपका जो है मिसलेनियस हो जाएगा सुबह आठ बजे, जिसमें आपका GK साइंस करंट अफेयर तीनों चीजें चलेंगी लेटेस्ट, ठीक है, previous year question latest current affair सब चलेगा। तो मतलब इसी में आपका पूरा GK कवर होना है, साइंस कवर होना है, करंट अफेयर कवर होना है। तो सुबह आठ से दस पढ़ना स्टार्ट कर दो। जो बच्चा नहीं पढ़ रहा है, मेरा टेलीग्राम आंसर testbook के साथ जुड़ो और पढ़ना स्टार्ट करो सुबह आठ से दस। और ये क्लास तो भैया छोड़नी नहीं है। इटली आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, गूगल के फाउंडर पहले थे लैरी पेज, दूसरे व्यक्ति का नाम बताइए। स्थापना 1998 में हुई, ठीक है, गूगल की स्थापना, ठीक है। दूसरे व्यक्ति का नाम बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ऐसे क्वेश्चन भी आपको मिल जाते हैं। फेमस पर्सनालिटी है भाई, कुछ बढ़िया बनाए हैं, गूगल बनाए हैं, उससे अलावा क्या चाहिए, ठीक है, ठीक है। सर जी ब्रिन इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। सितार के फेमस व्यक्ति, सितार बजाने वाले, ये तो इतने ज्यादा प्रसिद्ध है कि दुनिया जानती है इनको, आप तो जानते ही होंगे, पढ़ने वाले बच्चे तो जानते ही है, क्वेश्चन तो आते ही इन पे कि नहीं आता। चलो तो आंसर क्या है, देखो जैसे अब ये वाला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर है पंडित रविशंकर जी। क्या नाम है? पंडित रविशंकर। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, हरनाज कौर संधू। अभी इससे पहले इजराइल में 2021 में कॉन्टेस्ट हुआ किसका, मिस यूनिवर्स का, और उसमें जो सबसे आगे रही, जो जीती मिस यूनिवर्स, वो थी हरनाज कौर संधू, ठीक है। तो आंसर है मिस यूनिवर्स का हरनाज कौर संधू, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं बताइए, बताइए आंसर के, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं?
जैसे ये वाले क्वेश्चन है, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं, ये सब क्वेश्चन बेसिक है, एपीजे अब्दुल कलाम है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। One the following was the first Indian to win the seat of common of House of Commons. ऐसे क्वेश्चन देखो, हाउस ऑफ कॉमन्स क्या था कि ब्रिटिशर्स का था हाउस ऑफ कॉमन, ब्रिटेन वालों का। वहां पे ना एक व्यक्ति की बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट थी, ठीक है, being a old person, being a knowledgeable person, being a everything, हर चीज के मामले में मॉडरेट व्यक्ति, ठीक है। Dada Bhai Naoroji, Dada Bhai Naoroji was the first Indian to win the first Indian का क्वेश्चन कैसा भी हो सकता है भाई, सिर्फ फर्स्ट इंडियन का क्वेश्चन ये नहीं है कि राष्ट्रपति बन गए पहले और प्राइम मिनिस्टर बन गए पहले, क्वेश्चन खत्म। इसके अलावा देख लो मैंने कितने टाइप के क्वेश्चन आपको आज करा दिए। मतलब मैं इसलिए कहता हूँ रात को नौ बजे वाली क्लास के थंबनेल पे जाओ ये सोच के कि भैया इसका एडवांस पोर्शन है, ठीक है। मतलब हर टॉपिक का एडवांस पोर्शन अब मैं तीन हफ्ते में कराऊंगा पूरा स्टैटिक जीके में, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, डैश ईयर में मतलब स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने लाहौर में आर्य समाज की ब्रांच खोली। मुश्किल क्वेश्चन है बड़ा कि कौन से वर्ष में स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने लाहौर में आर्य समाज की ब्रांच खोली। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए जल्दी से बताएंगे। चलो तो जी इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, तो ये है 1877 में, ठीक है, किसमें, 1877 में। चलो एक और क्वेश्चन देखिएगा, when was Guru Nanak Dev ji born? Guru Nanak Dev ji का जन्म कौन से वर्ष में हुआ? करते हैं फाइनल, जितने भी क्वेश्चंस हैं सारे कवर कर लेते हैं जितने भी हैं, ठीक है, फिर क्लास को एंड करेंगे, ठीक है। वीडियो शेयर करके जाया करो, चैनल सब्सक्राइब कर लिया करो, ठीक है, क्लास में अगर होते हो तो। और जो चैनल टेलीग्राम का बताया Aman Sir testbook, उसमें भी जुड़ना है, ठीक है। गुरु नानक देव जी पहले सिख गुरु थे, फर्स्ट सिख गुरु का भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, 1469 में। मतलब क्वेश्चन अगर चाहे फर्स्ट का बेसिक फॉर्म होता है ना, जैसे मान लो फर्स्ट सिख गुरु पूछे तो आसान है, इसलिए मैं बहुत सीधा क्वेश्चन नहीं पूछ रहा, तो मैं उसका एडवांस क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि गुरु नानक देव जी का जन्म कब हुआ, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, गोपुरा साउथ इंडिया टेम्पल जो आर्किटेक्ट है, देखो गोपुरा होता क्या है, जैसे साउथ के जो मंदिर होते हैं ना, उनमें जैसे पीछे कैसा भी मंदिर बना हो, लेकिन उनकी स्टार्टिंग में एक बड़ा एंट्री गेट होता है, बहुत बड़ा एंट्री गेट होता है, और उसी एंट्रेंस गेटवे जो है उसी को हम कहते हैं गोपुरा, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, गोपुरा। ये स्पेशलिटी है साउथ के मंदिरों की, ठीक है, है ना। एक मकबरा है चीनी का रोजा, ठीक है, बताइए। वैसे इस टॉपिक को फेमस लोकेशंस का मैं क्वेश्चन अलग से और भी कराऊंगा, बट क्योंकि अब हम डिस्कस कर रहे हैं तो बता ही दीजिए कि चीनी का रोजा जो फेमस मकबरा है ये कहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का आगरा। एक और क्वेश्चन देखिएगा, near which of the following city are the rock shelters Bhimbetka. Bhimbetka कहाँ पे बड़ा फेमस? भीमबेटका, भीमबेटका तो ठीक है एमपी का, ठीक है, मेन अट्रैक्शन पॉइंट है। अभी हम इसको इधर ही होल्ड करेंगे इस क्वेश्चन के बाद, ठीक है, भोपाल इस क्वेश्चन का आंसर है। अब देखो, अब यहां तक हमारा first in India first in world famous personality का हो गया, फर्स्ट इन इंडिया वाला, ठीक है। अब हम फेमस लोकेशन ये सब टॉपिक अलग से उठाएंगे क्योंकि बहुत सारे टॉपिक उठाने हैं तो वो अलग से उठाएंगे। अब आप क्या करो, आप जितने बच्चे हैं, जो भी बच्चा देख रहा है, टेलीग्राम पहले ज्वाइन कर लो, Aman Sir testbook, ठीक है, ज्वाइन करके क्लास उसी में आपको मिल जाएगी, ठीक है, सर्च कर लेना Telegram Aman sir testbook, so that कि आपको, ठीक है, आपको पीडीएफ का कंटेंट भी मिल सके जो भी है। और सुबह आठ बजे वाली क्लासेस, नौ बजे वाली क्लासेस, दो क्लास आठ से नौ, नौ से दस, दो क्लास होती है सुबह और रात को एक क्लास होती है बस, ठीक है। इन दो क्लासेस को देखो, मैं गारंटी देता हूँ निकल जाएगा पेपर, ठीक है। एग्जाम की तैयारी चाहे आप रेलवे की करो, सीपीओ की करो, डी ट्रिपल एस बी, जो भी बैच पढ़ना है पढ़ सकते हो। मैं हर बैच में अवेलेबल हूँ। आप एक कोड यूज करेंगे ना अमनदीप, आप अपने आप आपको एक्सेस मिल जाएगा। देखो अमनदीप कोड यूज करने से ना आपको बेनिफिट किस चीज का मिलना है ये देखिए। जैसे मान लो आपने टेस्टबुक, ठीक है, सुपर कोचिंग ऐप सर्च किया, ठीक है, जब आप Testbook super coaching app search करोगे ना तो आप जैसे मान लो मैं आपको उदाहरण दे रहा हूँ, आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो आप जैसे मान लो इधर आपने सिलेक्ट किया, डिपेंड करता है कि आप क्या सिलेक्ट करना चाह रहे हो। आपने जैसे मान लो उदाहरण के तौर पे रेलवे सिलेक्ट किया, ठीक है, आप सीपीओ भी सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मान लो आप SSC में सीपीओ सिलेक्ट कर रहे हो, सुपर पैक सिलेक्ट कर रहे हो, जैसे सुपर पैक सिलेक्ट कर लिया, सुपर पैक सबसे बड़ा बैच है, इस बैच में एक एक टीचर पढ़ा रहा है, इसी में ही सुपर पैक में सारे सब्जेक्ट हैं, सारी किताबें हैं, मास्टरी लाइफ कोर्स है, सब आपको इसी में मिलेगा, ठीक है। मेरे सारे लेक्चर आपको इसी में मिलेंगे। सीपीओ का बैच भी सुपर में ही है, ठीक है, फाउंडेशन बैच भी सुपर में ही है, ठीक है, सिलेक्शन पोस्ट का बैच भी सुपर में ही है, मतलब SSC का जितना बैच है वो सुपर पैक में है। अब सुपर पैक एक्सेस कैसे करना है, और बेनिफिट तो इसी चीज़ का है ना कि आपको सब कुछ एक साथ मिल जाए। अपना नंबर डालना, जो भी नंबर आप डालोगे, जैसे मान लो कोई भी आपने एक नंबर डाला, ठीक है, उसके बाद आपको ये कोड मांगेगा, ठीक है, तो आपको एक कोड लगाना पड़ेगा, वो कोड होगा अमनदीप, फीस कम करने के लिए, ठीक है, और इसी के साथ आपको सारे बैचेस मिल जाएंगे, ठीक है। तो एक तो ये काम कर लो, बाकी सुबह मिलते हैं आप सभी से। काम का कंटेंट मैं आपको दे रहा हूँ, ज़्यादा क्लासेस नहीं रखी हैं, फालतू की क्लासेस सारी खत्म। काम की क्लास रात को नौ बजे की और सुबह आठ से दस पढ़ना है, बहुत काम है। सुबह सुबह साइंस नहीं पढ़ा रहे हो तो बात नहीं बन रही आपकी, साइंस पढ़े बिना बात बनेगी क्या? पढ़ना तो पड़ेगा ना, तो पढ़ो, है ना। आओगे सभी के सभी यस लिख देना और आना भी सुबह भैया पढ़ने लग जाओ, आठ से दस पढ़ना स्टार्ट कर दो, ठीक है। चलिए फिर सेशन एंड करते हैं। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।